हलो फ्रेंड़ेए मैं वेजश्यस्वी पठेक, नस्वागत कर्ती हूँ आपकाstation वेज़ ईस कीछर्ड में आज मैं आपके लेके आई हूं सोया भूर्जी जिससे बनाने के लिए मैंने सोया ग्रैंट में उसका यूस किया है। पानीर कों सॉया बुर्जी से बनाना ओट मेंसे ही एक कीडमक भी है पिरेट से भीड़क हो आज है व कर देश कर द गुदुद मनालाई बनाते हैं तब चॉशास बन जाती है उसे मैंने लिया और आप जो भी काहई पर करने के लिए रहा है आप करीबंद उसे 5 ते के लिए गरम करो गए तो इस तरह में जब पनीर बढ़ जाएगा उसमें और पुछ डालने की ज़रूरत नहीं ज़र एक तो बस हमारा पनीर बन के तैयार है हाँ अब भर निकाल लेगे अगर आपको इस तरह से पनीर नहीं बनाना है तो जो नार्मल पनीर मिलता है उसे हम ग्रेट करके ले लेंगे अब उसे हम छान लेंगे अब इसे हम साफ पानी से दो लेंगे तो बस हमारा पनीर तेयार है अब इस तरह से पनीर बना के देखना बहुत ही अच्छा लगता है तो चलिये रेसिप्य बनाना शुरु करते है यह मैंने श्ञायद्य वन ले यह उध जब देंगे एक लाजीट ना पान अब कूकर बंद करके हम उसे उुबालने के लिए रख लेंगे करीबन एक कूकर में लगाएँ अब तक हम इंक्रेडियंस देख लेंगे यह बारिक कटी हुए टमाटर बारीक कटी हुए प्यास यह परनल जो हमने बनाय था वह और यह सोया गृनुस। सबसे पहले हम मिक्सर जार में ले लेंगे आधा कटा हुआ टामाटर आधी कटी हुई प्यास छे से साथ लसन की कली और छोटा सा अधरक का टुकड़ा इन जब को हम पीस लेंगे अब एक पैन में हम लेंगे तेल यहां मैंने तीन बड़े चमचीतना तेल दिया है तेल गरम हो जाए बात में उसमें हम डाल देंगी वन टीसमचीतना जीरा तेल valeur का टी थो 1 खल श्यक्तथा나ीम में ब्यंक का यहां मैंने धूब 2 आमेज को Qком तो launches ऑज़ा द पिस पॉंची listen तरह गरम तेल में लाल मिल्च डालने से सब्ची का कलर बहुत ही साथ अच्छा आता है प्यास को हम अच्छे से सौटे करें कि इस तरह से प्यूरी बनाते लाने के लाने की कि जब बुर्जी बनती है तो वह सुखी सुखी में लिए इस तरह से प्यूरी डालने दे पूची में टेक्स्यरा आजाता है अगो एक शीर देखने में लग्ता है अच्छे से सौटे हो जाए उसके बाद से हम डालेंगे हाफ बाउ चलता कैपसी कर आप बाउ चलते बारी कटे हुए टमाटा अब सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस टेश पर हम उपर से डाल देंगे एक चमच इतना घी इस तरह ग्रेवी में उपर से घी डालने में ग्रेवी में शाइन आजाती है और खुश्पु भी बहुत ही जादा अच्छी आती है बस्तों सबको अच्छे से मिसका लगते हैं आप देख सकते हो ग्रेवी में से तेल छूटने लगा है हमारी ग्रेवी तैयार है अब उसमें हम डाल देंगे यह वाल के रखे तिक हो पुरा पानी निकाल लेंगे पहले अब उसमें हम डाल देंगे हाफ बाव चितना पनी जो पनी हमने पनाया था वह अगर आप नौर्मड पनी रियूज करें तो उसे ग्रेट करके डालें अब तक अच्यों से मिक्स करके इसे दो मिल्ट के लिए ऐते ही देड़े देंगे अब उसमें हम उपर से मसाले कर लेते हैं वन ती स्पुंजीतना भल्दी पावडर तू ती स्पुंजीतना धन्या जीरा पावडर तूम्स्ण ताम ना इसे दो स्पुंजीतना जीरा तूम्स्टा ना बड़ते हैं अच्छ च्छी मिक्सक्ड़ने तो अच्छी हम्सक्ड़ने तो च्छी प्सक्ड़ने थे जा रिए नमक स्पादानों सा हरी मतर, चाट मसाला, केचप, ब्लैक पेपर पावल और घरम मसाला 1-4 बाउल चितनी हरी मतर 1-1-2 तीजप चितना केचप यहां मैने हरी मतर बाउल करते हूं 1 तीजपून चितना प्लैक पेपर पावल 1-2 तीजपून चितना चाट मसाला और 1-2 तीजपून चितना करब मसाला और उपर से मैंने आधा ग्लास इतना पानी राल दीए सब कच्चे से मिश कर लेते हैं आप देख सकतों टेक्शर एक्तम पर्फर्ट है अब इसा हम ढख के रहने देते हैं तीन मिड़िट के लिए तीन मिड़िट बाद हम खोल के चेक कर लेते हैं तो बस हमारी सोया बुलची तयार है मैंने के एक तम पर्फर्ट टेक्शर है ये सोया बुलची इस बहुत ही जाद अच्छी रखते हैं और इसमें हमने पनीब और सोया ख्रेंजूस का युश कर जो प्रोटेंट रेचिए ये बहुत ही स्वादिस है और बहुत ही जादा है ये रेसिपी अगर आप इस तरह से बनाओगे तो बच्छे सब खा रहेंगे वैसे बच्छे सोया बुलची खाना पसंद नहीं करेंगे उपर से हम उसे स्प्रिंग ओनियों से गार्निश करेंगे और और कोरियन डेली से तो बस हमारी सुया भुजी तई आ है अगर आती भी बतादा है तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करेंगे क्रेश करें।